जय हिंद साथियों, तो घड़ी ने बजा दिया सात और हम हैं आपके साथ। तो बिल्कुल सामाजिक विज्ञान ये 2019 का क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। 2019 का ये क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं सेकंड सिटिंग। सेकंड सिटिंग का क्वेश्चन है क्योंकि फर्स्ट सिटिंग कल के एपिसोड में हम लोगों ने कर लिया है फिनिश। और ये क्वेश्चन जो हम लोग करने वाले हैं सेकंड सिटिंग का क्वेश्चन करने वाले बतौर इसमें भी टोटल हमारे पास 14 क्वेश्चन आने वाले हैं और 14 क्वेश्चन में हमें पूरा का पूरा 40 करना है क्योंकि कोई उसके लिए अल्टीमेट नहीं दिया गया। तो चलिए डिस्क्रिप्शन जो है हम एक बार पढ़ के आपको क्लियरिटी दे दें, समझा दे। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए। एक से चालीस तक प्रश्न है और ओ एम आर शीट में हमें चालीस प्रश्न को चुनने हैं जिसके लिए चालीस नंबर हमें मिलेंगे। यह 2019 का बात था, लेकिन 2021 और 22 की बात करें तो क्वेश्चन दोगुनी था। क्वेश्चन का संख्या क्या कर दिया गया था, दोगुनी कर दिया गया था, जिसमें हमें पूरा का पूरा नहीं मारना था, कुछ दोगुना प्रश्न में से आधा करना था, आधा नहीं करना था। लेकिन 2022 के एग्जाम पैटर्न की बात करें तो कोविड नहीं है, इसीलिए 2019 के पैटर्न पे नहीं 2020 के पैटर्न पे होना सुनिश्चित है। तो कल के एपिसोड में तो पूरा अस्सी क्वेश्चन मिलेगा ना। तो आज चलिए चालीस क्वेश्चन का मजा लेते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने हैं तो शेयर कर लीजिए। <clears throat> चलिए ये क्वेश्चन हमारे सामने पहला ही आ गया है कि कौन सी प्राथमिक ऊर्जा नहीं है। प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम, कोयला, विद्युत, कौन सा है जो प्राथमिक ऊर्जा नहीं है? तो सही वाला जवाब बिल्कुल सही है, वो विद्युत है जो प्राथमिक नहीं है, बाकी सब है। क्वेश्चन नंबर दो भी हमारे सामने बड़ी खूबसूरती से लिखा गया कि नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूरों को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देना आवश्यक है। नरेगा को ही मनरेगा बाद में बोला गया, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना मनरेगा नाम दे दिया गया। और नरेगा के अनुसार साल में कम से कम मजदूरों को रोजगार देने की जो बात हुई, सौ, एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, दो सौ, मतलब कितने दिन, तीन सौ पैंसठ दिन के दिन होते हैं, लेकिन कम से कम कितने दिन के रोजगार देने की बात कही गई थी, तो सौ दिन की बात कही गई थी, जिसमें साढ़े तीन सौ रुपये निर्धारित किया गया था। <coughs> ये क्वेश्चन है कि ब्राह्मण समाज के संस्थापक कौन है? राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस। सही वाला जवाब कौन सा है बता दीजिएगा। तो ब्राह्मण समाज के संस्थापक राजा राममोहन राय को माना जाता है। इन्होंने ब्राह्मण समाज की स्थापना सती प्रथा के उन्मूलन के लिए किया था, मतलब सती प्रथा समाप्त करने के लिए 1835 में किया था। किसके साथ मिलकर? विलियम बैटिक के साथ में, जब इनकी भौजाई को जला दिया गया था तब। तो खुद पे दुख पड़ी थी तो इनको भी याद आया था। खैर अच्छा काम किए थे। अब ये क्वेश्चन नंबर चार हमारे सामने है, काली मिट्टी उपयुक्त है कपास के लिए, लीची के लिए, गेहूं के लिए, बजरा के लिए। तो काली मिट्टी किसके लिए उपयुक्त माना जाता है? सही वाला जवाब कौन सा होगा? तो बिल्कुल सही है, काली मिट्टी में जो होता है ना वो कपास होता है, तो ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल सही है। क्वेश्चन ये भी बढ़िया है, पांचवा क्वेश्चन, इनमें से कौन सा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? राजमार्ग संख्या दो है, राजमार्ग संख्या तीन है, राजमार्ग संख्या पाँच है, राजमार्ग संख्या सात है। तो सही वाला इसमें से एक तो बनता है, लेकिन कौन सा इसका सही वाला जवाब है? तो बिल्कुल सही है, राजमार्ग संख्या सात है जो सबसे लंबी राजमार्ग संख्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन हमारे सामने ये है कि पीतल बनाया जाता है तांबे से, जास्ते से, तांबा और जास्ता दोनों से, जास्ता तांबा और टीन से। तो किससे मिल करके पीतल बनाया जाता है? पीतल एक मिश्र धातु है, लेकिन किससे बनाया जाता है? सही जवाब होगा तांबा और जास्ता से मिल करके बनाया जाता है क्या? पीतल। जी हाँ, वही ये दुनिया पित्तल दी। ये क्वेश्चन सातवां होगा, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब किया था? अठारह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ सोलह। साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने कब किया था? तो बताइएगा सही वाला जवाब। इसमें एक तो है लेकिन कौन है? तो बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ पंद्रह में किए थे, जब भारत आए थे तभी कर दिए थे, अभी अपना सत्याग्रह शुरू नहीं किए थे तभी। इनमें से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? प्राकृतिक आपदा नहीं है, प्राकृतिक आपदा का मतलब बिन बुलाए मेहमान, आतंकवाद, सुनामी, बाढ़, भूकंप। तो प्राकृतिक आपदा नहीं है तो आतंकवाद, क्योंकि गोलू बार बम बारूद से कहीं पे ना उड़ा दीजिएगा तो इसको प्राकृतिक थोड़े बोलेंगे, जब मर्जी तब आपदा आ जाएगा ये। नेक्स्ट, <clears throat> यंग यूरोप की स्थापना किसने किया था? मेजनी, गैरीबाल्डी, विक्टर इमैनुएल या मुसोलिनी। तो यंग यूरोप की स्थापना किसने किया था? बड़ी खूबसूरत सा क्वेश्चन है और आप लोगों ने जवाब भी बड़ी सुंदर दिया है, मेजनी है। नेक्स्ट दसवां क्वेश्चन, दाल किस पौष्टिक पौष्टिक अंश का स्रोत है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन डी, वसा। दाल तो आप लोग सब लोग खाते पीते होंगे, तो क्या मिलता है दाल से ये बता दीजिए कि दाल में क्या प्रचुरता होती है। तो बिल्कुल सही है, प्रोटीन होता है, इसीलिए हर आदमी को पचास ग्राम दाल रोज खानी चाहिए। अरहर का खाओ, मसूर का खाओ, लेकिन खाओ। नेक्स्ट, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? पंच, सरपंच, प्रमुख, न्याय मित्र। सही वाला जवाब बिल्कुल सही है, ग्राम कचहरी का वो होते हैं सरपंच, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर बारहवां हमारे सामने रहेगा कि भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक है जिसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। एक साथ, कल भी क्वेश्चन में आया था तो हमने चर्चा किया था, एक साथ उन्नीस बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, तो बी वाला ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने तेरहवां, सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? सोलहवीं लोकसभा जब चुनाव हुआ था उस समय महिला कितने प्रतिनिधि जीत हासिल की थी, कितनी थी? इकसठ, तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ। तो सही वाला जवाब एक तो है, लेकिन कौन है? तो ये वाला ऑप्शन को लॉक करते हैं, इकसठ is the right answer. Next question चौदहवां है, पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? सैनिक रखने के लिए, अस्त्र शस्त्र रखने के लिए, अनाज रखने के लिए, पूजा करने के लिए। बिल्कुल स्वाभाविक सी है कि गोलघर का निर्माण जो हुआ था सत्रह सौ तिहत्तर में अनाज रखने के उद्देश्य से बनाए गए थे। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रहवा है, <clears throat> मानव पूंजी के प्रमुख घटक क्या है? मानव पूंजी का प्रमुख घटक क्या है? ज्ञान, कौशल, अनुभव, सभी। तो मानव पूंजी का प्रमुख घटक क्या होगा? और बिल्कुल ज्ञान होगा, ये भी आपका पूंजीपति ही है। कौशल होगा मतलब किसी चीज़ में एक्सपर्ट है, वो भी ठीक है। अनुभवी भी होना सही है। तो ये सब का सब हमारा पूंजी है। देखो जैसे हमारा भी अनुभव है, लेखन पठन पाठन का हमारा अनुभव है, तो ये हमारा ज्ञान है और ये हमारा कौशल भी है, लगभग अनुभवी हो चुके हैं हम। अनुभव है, कौशल है और कुल मिलाकर के ये सब का सब हमारा क्या है, पूंजी है। यही हमारा पूंजी है। जब तक ये पूंजी हमारे पास रहेगा तब तक तो मनी बरसते ना रहेगा, समझते हो। तो डी वाला को मार देने में कोई दिक्कत नहीं है। अब ये क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे पास सोलहवां, उन्नीस सौ सतहत्तर की लोकसभा के चुनाव में किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला? उन्नीस सौ सतहत्तर के लोकसभा चुनाव में किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला था? भारतीय जनता पार्टी, जनता पार्टी, राष्ट्रीय कांग्रेस या कम्युनिस्ट पार्टी को? सतहत्तर में किसे पूर्ण बहुमत मिल गया था? कौन था वो दल? तब बिल्कुल वो दल था कोई और नहीं, जनता पार्टी को मिल गया था। कांग्रेस से लोगों ने पीछे छुड़ा लिया था, लेकिन एक बार फिर से कांग्रेस गठन हो गया था। लेकिन अब मोदी जी ने कांग्रेस का वो हाल कर दिया है कि इस जन्म में अब कांग्रेस को पूर्ण रूप से बहुमत कभी नहीं मिलने वाला है, समझे? कांग्रेस का वो हाल हो चुका है कि पूछो मत। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ पचास, पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन, इनमें से कोई नहीं। तो सही वाला कौन सा होगा जवाब बता दीजिएगा। सही वाला जवाब, सही वाला जवाब ये को लॉक करेंगे, पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारहवां, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ? कांग्रेस की स्थापना कब हुआ? अठारह सौ पचासी, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ। तो कांग्रेस की स्थापना जो हुआ था बिल्कुल सही है, अठारह सौ पचासी में हुआ था, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है उन्नीसवां, नेपा नगर प्रसिद्ध है किसके लिए? चीनी के लिए, सीमेंट के लिए, अखबारी कागज के लिए, सूती कपड़ा के लिए। किसके लिए नेपा नगर प्रसिद्ध है? तो बिल्कुल सही है, अखबारी कागज के लिए है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। बीसवां क्वेश्चन है, हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया? हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया? रामकृष्ण वर्मा, श्री कृष्ण सिंह, मजहरू हक या सच्चिदानंद सिन्हा। हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने किया था? सही वाला जवाब बिल्कुल सही है, सच्चिदानंद सिन्हा, डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने इक्कीस, सर्वाधिक वर्षा होती है कहाँ? पूर्णिया में, चेरापूंजी में, कोची में या बामसीराम में?
हाँ वही मौसिन राम में सर्वाधिक वर्षा, मसीन राम एक्चुअली उनको कहा जाता है, लेकिन मानुसिन राम लिख दिया गया है, तो डी को ध्यान में रखिएगा। मसीन राम एक्चुअली कहीं कहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो मानसी राम सही याद रखिएगा, मानसी राम इसको बोला जाता है, मानसी राम। तो ये क्या हो गया, माउसिन राम हो गया, मा मानसी, या ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये हो गया, नोबेल पुरस्कार से सम्मिलित बांग्लादेश अर्थशास्त्री। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेश का अर्थशास्त्री कौन है? प्रोफेसर इकबाल यूनुस या मोइनुद्दीन इकबाल यूनुस या प्रोफेसर मोइनुद्दीन यूनुस या मोइनुद्दीन सकीन यूनुस। तो कौन है बांग्लादेश का अर्थशास्त्री जिसे नोबेल पुरस्कार मिला था? तो कोई और नहीं थे, प्रोफेसर मोइनुद्दीन यूनुस थे, जो ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। क्वेश्चन तेईस है, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ तेईस। सही वाला जवाब, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संघ की स्थापना कब हुआ था? बिल्कुल सही वाला ऑप्शन कौन सा होगा? बी को लॉक करेंगे, उन्नीस सौ उन्नीस is the right answer, B सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीसवा, जवाहर रोजगार योजना लागू हुआ कब? उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ इक्यानवे। सही वाला जवाब कौन सा होगा? तो बिल्कुल सही है, बी को लॉक करेंगे, उन्नीस सौ eighty nine is the right answer. Next question पच्चीसवा है, भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप कब आया था? भारत में, बिहार में यहाँ पे एक्चुअली देना चाहिए, लेकिन ये गलती से भारत लिख दिया है, मिस्टेक है, थोड़ा सा मिस प्रिंटिंग के वजह से मिस्टेक हुआ है। बिहार में यहाँ पे लिखना चाहिए था, भारत में नहीं। भारत में भी लिखा है कोई बात नहीं, लेकिन बिहार में यह हुआ था, प्रलयकारी आया था, ठीक है। बिहार में ये प्रलयकारी भूकंप भारत में भी आया था, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बिहार में भी आया तो आपको यही मारना उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ नब्बे, तो उन्नीस सौ चौदह, चौंतीस में मारना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास छब्बीसवां है, निम्न में से कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? विदेशी ब्रांड कौन नहीं है? हुंडई है, टोयोटा है, फोर्ड है या टाटा है? तो कौन इसमें विदेशी ब्रांड नहीं है? तो बाटा बाबू और कौन? टाटा, ध्यान में रखिएगा ये भारतीय है, तो डी वाला ऑप्शन सही है। सत्ताईसवां क्वेश्चन के पास हम लोग आ चुके हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? कल भी क्वेश्चन पूछा था एक्चुअली, ये ध्यान है ना, फर्स्ट सीटिंग में भी, तो सेकंड सीटिंग में भी क्वेश्चन पूछ दिया है। सूती वस्त्र, सीमेंट, चीनी, जूट, तो कृषि पर आधारित नहीं है, उसका नाम है सीमेंट, क्योंकि ये पत्थर तोड़ के बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी में, इंग्लैंड में, फ्रांस में, पोलैंड में। कहाँ हुआ था कार्ल मार्क्स का जन्म? सही वाला ऑप्शन कौन होगा प्यारो, बता तो दो। चलिए ये को लॉक करेंगे, Germany is the right answer.
उनतीसवां क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुआ? ये कल के फर्स्ट सीटिंग में भी क्वेश्चन था। विश्व व्यापार संगठन का उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे। तो सही वाला जवाब <clears throat> कौन सा होगा? बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ पंचानवे सही है। रिपीटेड क्वेश्चन है कल का। ये क्वेश्चन भी बड़ी सुंदर है। लोकतंत्र जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? लोकतंत्र जनता के जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? अरस्तु का है, जॉर्ज वाशिंगटन का है, अब्राहम लिंकन का है या लॉर्ड ब्राइस का है? तो सही वाला जवाब बिल्कुल सही है, सी को लॉक करेंगे, Abraham Lincoln is the right answer. Next question हमारे पास आ गया है इकतीस, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? vvi question महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा है। एक नवंबर 2000 या नौ नवंबर 2000 या फिर पंद्रह नवंबर 2000 या फिर पंद्रह नवंबर 2001। सही वाला ऑप्शन और करेक्ट वाला सी को लॉक करेंगे, पंद्रह नवंबर 2000 को। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे सामने बत्तीसवा, <clears throat> भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? 2004, 2005, 2006, 2007। तो सही वाला कौन सा होगा? बिल्कुल चलिए लॉक कर देते हैं, उन्नीस सौ पाँच is the right answer. Next question, Europe का मरीज किसे कहा जाता है? यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तुर्की को, इटली को, इंग्लैंड को, फ्रांस को, किसे कहा जाता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और हमें नहीं लगता कि आप लोगों में से कोई भी आदमी होगा जो इसको गलती करने के लिए तैयार होगा। है, तुर्की को लॉक कर देते हैं, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? क्रम्पटन ने या जेम्स <clears throat> हरग्रीव्स ने या हम्फ्री डेवी ने या जॉन के ने? किसने सेफ्टी लैंप का आविष्कार किया था प्यारो? बहुत खूबसूरत सा क्वेश्चन है और जवाब भी इसका है Humphry Davy. Sir Humphry Davy का नाम शायद ही कोई भूला होगा क्योंकि ये गुरु थे किसके, ये पालनहार थे लगभग लगभग विश्व में पहचान दिलाने वाले किसके थे, बताना पड़ेगा सर हम्फ्री डेवी के नाम। चलिए खैर नहीं बताएंगे, आप लोग समझदार हैं तो कमेंट करके बताइए तो किसका भाग्य विधाता बने ये थे, किस गरीब को जिलसाज का काम करता था। शायद हिंट दिए तो अब नाम आप लोग बता दीजिएगा, बता दीजिए, कमेंट करिए तो देखते हैं जरा किसको किसको मालूम है कि हम किस लड़का के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम विश्व प्रसिद्ध है। हाँ, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा खोज के लिए आप लोग उसे याद भी रखे हैं। नाम हम नहीं बताएंगे, हम चाहेंगे कि everyone comment now. Mandar hill किस जिले में स्थित है, इसका भी कब जवाब बता दीजिए। मुंगेर है, भागलपुर है, बांका है, बक्सर है। तो सही वाला जवाब कौन सा होगा प्यारो? मंदार हिल किस जिले में है? मंदार हिल, तो बिल्कुल सही वाला ऑप्शन है बांका, सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ गया ये 36, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? बीजेपी का क्या है? बीजेपी का चुनाव चिन्ह हमारी भूल कमल की फूल, आ गया है कमल का फूल, बी वाला सही है। हाय देख लो, सोलहवीं लोकसभा में चुनाव किस वर्ष हुआ था? सोलहवीं लोकसभा चुनाव कब हुआ था? 2012, 13, 14, 15, जिसमें आ गए थे कौन कौन आ गए थे भाइयों एवं बहनों? पेट्रोल का कीमत हो, डीजल का कीमत हो, दाल का कीमत हो, हर तरह से महंगाई बढ़ी या नहीं बढ़ी? बढ़ी, लेकिन फिर भी यह कांग्रेस कुछ किए नहीं किए। हमारा सरकार आना दीजिए, अगर पेट्रोल 60 के जगह पे 120 का ना करा तो फिर कहिएगा <laughs> आया कि नहीं आया। यही है, 2014 में आ गए थे श्री श्री एक से आठ दूसर खरदूषण विभूषण प्रदूषण जी महाराज। चलिए खैर आ गया अड़तीसवां क्वेश्चन, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? <clears throat> कागज का आविष्कार जिस पे कागज पे आप लोग लिखाई पढ़ाई करते हैं, चीन है, जर्मनी है, जापान है, रोम है। सही वाला जवाब तो कागज का आविष्कारक देश किसी और को नहीं, चीन को माना जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। चलिए यह देख लीजिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस, लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित है? बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र, त्रिपुरा। तो लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में है? तो बिल्कुल कहीं और नहीं है। भारत का ये पहला लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश भी माना जाता था लिच्छवी, जो कि बिहार में है। लिच्छवी किधर है? बिहार में है। क्वेश्चन नंबर 40 और आखिरी भी है, ध्यान से सुनिए। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह किस राज्य में है? इसका जवाब तो हम बता ही देंगे, आप लोग भी कमेंट कर रहे हैं। साथ ही जाते जाते एक बात जरूर कहेंगे कि वीडियो का शेयर जरूर कर लेना, क्योंकि हमें नहीं लगता कि आप लोग शेयर कर पा रहे हैं, क्योंकि व्यू जहाँ पे छोड़ रहे हो वहीं पे चिपक जा रहा है। जितना आदमी है ऑनेस्टली कम से कम एक एक शेयर किया करो, कुछ और नहीं तो एक उंगली का है तो ही कष्ट देना है, इसमें आपका क्या जाता है। बस आपके हित मित्र दोस्त लोग थोड़ा सा जुड़े रहेंगे, दो चार क्वेश्चन ही करेंगे, दो चार नंबर ज़्यादा आएगा तो आप भी गर्व से कहिएगा कि मेरा दोस्त है, देख लो हम साथ में पढ़ते थे, लेढ़ा लोग के साथ हम नहीं रहते, हमारा दोस्त भी इतना नंबर लेके आया। थोड़ा सा इससे आपका भी इमेज बनता है, है कि नहीं? तो प्यारो कोई और नहीं है, भारतीय भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई है। ऑप्शन नंबर ए को बिल्कुल हम सही करेंगे। तो एक बार लाइक कमेंट शेयर जरूर कर लीजिएगा, एक एक कमेंट जरूर कर लीजिएगा, कैसा रहा वीडियो, कैसा रहा आपका अनुभव। तो फिर हम कल मिलेंगे 2020 के साथ, तब तक के लिए भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद। एक एक शेयर जरूर कर लीजिएगा। Good night.